आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Hi guys, तो हमारा क्वेश्चन है what is the impact of deficient demand. जो Deficient Demand होती है उसका इम्पैक्ट क्या होता है। सो, पहले स्टडी करते हैं Deficient Demand क्या होता है। सो बेसिकली Deficient Demand एक ऐसी सिचुएशन होती है, a situation, a situation when aggregate demand जो है ना हमारा वो कम रह जाता है एग्रीगेट सप्लाई से, correspond to full employment equilibrium, correspond to full employment equilibrium. So जितना होना चाहिए ना हमारा एग्रीगेट Demand उतना नहीं हो पाता। तो जब हमारा एग्रीगेट Demand शॉर्ट पड़ जाता है जो होना चाहिए, सो उस सिचुएशन को कहते हैं Deficient Demand. अब इसका इम्पैक्ट देखते हैं। सो इसका इम्पैक्ट ऐसा करते हैं, एक डायग्राम के थ्रू समझते हैं, सो इजीली पड़ेगा। सो यहाँ पर हम ले रहे हैं AD and AS, and यहाँ पर हम ले रहे हैं level of output, income and employment. Okay, so A S, A S का सबको पता है 45 डिग्री लाइन होती है, 45 डिग्री लाइन होती है। एंड जो एडी होता है हमारा, एडी हमारा ये रहा, this is our required AD, जो एडी होना चाहिए, रिक्वायर्ड एडी, जो कि एडी होना चाहिए फुल एम्प्लॉयमेंट इक्विलिब्रियम पे। मतलब ये जो वाई स्टार मेरा आ रहा है ना, ये मेरा फुल एम्प्लॉयमेंट पर है कि मैं इससे ज्यादा प्रोडक्शन नहीं कर सकता, इससे ज्यादा लोगों को एम्प्लॉय नहीं कर सकता, बिकॉज जितने लोग काम कर रहे हैं एंड काम करना चाहते हैं वो सारे के सारे काम कर रहे हैं, तो वो काम कर रहे हैं, सो मैं और ज्यादा नहीं कर सकता, मेरी इकोनॉमी में लोग ही नहीं है इतने जिससे मैं प्रोडक्शन आगे बढ़ा पाऊँ। सो ये मेरी वो सिचुएशन होती है। बट अब जो एडी है मेरा वो मेरा कम है, एडी जो है वो मेरा कम है उस लेवल पे जब मेरा ये होना चाहिए। सो बेसिकली एडी जो है वो इससे शॉर्ट है। So this is the AD, this is AD dash and this is, इसको मैं बोलूँगा एक्चुअल एडी, जो एडी मेरा एक्चुअली में है। सो एक्चुअल एडी मेरा बहुत कम है। सो इस सिचुएशन में क्या एग्रीगेट Demand जो है ना वो कम है एग्रीगेट सप्लाई से। सो अगर मैं यहाँ पर देखूं, इस पॉइंट पे देखूं, सो एडी मेरा इतना है बट एएस इतना है, सो एग्रीगेट Demand कम है। सो इस गैप को बोला जाता है Deficient Demand.
तो इसको बोला जाता है deficient demand. अब इससे हुआ क्या, इससे देखो क्या हुआ, इससे मेरा जो लेवल ऑफ इक्विलिब्रियम आया, अब एडी जो मेरा एक्चुअल एडी पे जो मेरा, अ, इक्विलिब्रियम है वो इस पॉइंट पे है। सो थस मेरा वाई यहाँ पर है। सो इससे क्या हुआ, मेरा जो वाई है, जो मेरा लेवल ऑफ आउटपुट भी है, इनकम भी है एंड एम्प्लॉयमेंट भी है, वो तीनों ही मेरा कम है। सो इसका मतलब इससे जो जो सिचुएशन आई उससे आया पहला कि फॉल हुआ मेरा, फॉल इन आउटपुट, आउटपुट मेरा वाई स्टार होना चाहिए था बट वाई है, सो आउटपुट कम हुआ, हुआ मेरा। Second is fall in income, income मेरी वाई स्टार होनी चाहिए थी, है वाई रह गई। तीसरा फॉल इन एम्प्लॉयमेंट, एम्प्लॉयमेंट मेरी वाई स्टार होनी चाहिए थी लेकिन वाई रह गई। सो ये तीनों मेरा इम्पैक्ट हुआ deficient demand का। So I hope you understand this question. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।